हेलो स्टूडेंट, फिर स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप तो आपको मैं ओपन बुक 2021 के पूरा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, किस तरह एग्ज़ाम होगा, क्योंकि बीएससी फर्स्ट ईयर वाले के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। पहले जो बच्चे मेरे चैनल के नहीं होंगे, जो देख रहे होंगे, तो उनके लिए कुछ जानकारी देना चाहूँगा। तो जैसा कि आप लोग को पता होगा कि हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने आपके लिए कुछ जानकारी नोटिस किया था, जिसमें से डॉक्टर यादव ने बताया था कि प्रथम वर्ष यानी कि फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और सेमेस्टर वाले जो स्टूडेंट होंगे वो open book exam दे सकते हैं। और कब होगा वो उनका एग्ज़ाम जून में होगा। और इसको जून में होने के बाद आपको कहाँ दिया जाएगा, तो आप लोगों को इसमें निकट यानी कि आपके पास में रहने वाले एग्ज़ाम एग्ज़ाम केंद्र हो सकता है, या फिर आपका स्कूल हो सकता है, या या आप लोगों का पास में होने वाला कॉलेज, उनमें आप लोगों के लिए एग्ज़ाम पुस्तक सबमिट करने के लिए उसमें प्रोसेस दिया जाएगा, जिस उसमें आप लोग क्या संग्रहालय केंद्र बनाया जाएगा, जिसमें आप लोग उत्तर पुस्तिका को जमा कर सकते हैं। उसके बाद फिर चलिए और उसमें कुछ जानकारी दे रहा हूँ कि उस हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट ने एक और निर्देश जारी किया है, जिस जिन्होंने बताया है कि विद्यार्थियों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए, उनकी हेल्थ को यानी कि उनके हेल्थ को ध्यान में रखते हुए अंतिम वर्ष के, जी हाँ, अंतिम वर्ष के और सेमेस्टर वाले विद्यार्थियों का परीक्षा भौतिक रूप से यानी कि उनका परीक्षा ऑफलाइन किया जाएगा। उसमें पास ही के कोई केंद्र को उपस्थित कर दिए, पास में कोई कॉलेज होगा उस पर एक केंद्र बना दिया जाएगा और उसको 21 यानी कि उनका 2021 में मई में, मई माह में उनका पेपर को संचालित किया जाएगा। ओके, तो इतनी बात आपको समझ में आ गया होगा कि बीएससी फर्स्ट ईयर वाले और सेकेंड ईयर वालों वो ओपन बुक है द्वारा एग्ज़ाम होगा, और साथ में जो बीएससी फाइनल वाले बच्चे होंगे उनका एग्ज़ाम ऑफलाइन किया जाएगा। क्योंकि यार देखिए, अब अगले बार भी ऐसा हुआ था कि फाइनल ईयर वालों का ओपन बुक मिला था, लेकिन इस बार सरकार ने कुछ नई गाइडलाइन जारी की है, इसलिए अब लोगों को, क्योंकि ये हमारा लास्ट ईयर का एग्ज़ाम होता है, ये हमारे आने वाले फ्यूचर में काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है, इसलिए सरकार ने इसको ऑफलाइन ही किया है। तो उसके बाद फिर आप लोग को थोड़ा, तो देखिए अब आप लोग को हम बताते हैं open book exam process 2021। तो आप लोग इसमें थोड़ा थोड़ा आपको कुछ सिस्टम के बारे में बता देते हैं कि जो बच्चे बीएससी फर्स्ट ईयर वाले होंगे, होगा कि सर हम लोग एग्जाम देंगे कैसे, हमारा पेपर कैसे आएगा, सब कुछ इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूं। तो सबसे तो चलिए इस वीडियो में आप लोग को बताते हैं कि आप लोग किस तरह अपन, अपना यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं या कर सकते हैं, और साथ में एग्ज़ाम आपको पेपर कैसे मिलेगा। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए आगे। एमपी ऑनलाइन के वेबसाइट इसे मैं ओपन किया हूँ, तो इसमें मुझे सारे यूनिवर्सिटी का पोर्टल हमको देखने को मिल सकता है।
मतलब इसमें देख पूरे यूनिवर्सिटी का पोर्टल इसमें देखने को मिल जाता है। इसलिए बहुत अच्छा है कि ऑनलाइन ओपन करोगे तो इसमें से जितने भी यूनिवर्सिटी हैं उनका पोर्टल आराम से देख सकेंगे, जिसमें भी का इनमें से उनका यूनिवर्सिटी होगा तो वहाँ जाके क्लिक कर सकते हैं। और हाँ, जिन बच्चों का इन इनमें से यूनिवर्सिटी नहीं है तो आप क्या कर सकते हैं कि उनका ऑप्शनल Website टाइप करके गूगल में ओपन कर लेना। तो ये वीडियो तो आप लोगों को समझाने के लिए बना रहा हूँ। तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, एग्जाम्पल के लिए मैं ले ले रहा हूँ विक्रम विश्वविद्यालय को। ओके, तो विक्रम विश्वविद्यालय जैसे मैं ओपन कर लिया हूँ तो उसका पोर्टल आपको इस तरह देखने को मिल जाएगा। तो आपको जैसा इसके नीचे आएंगे तो इस नीचे आने के बाद आपको यहाँ पास देखने को मिलेगा स्टूडेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो आप लोग अपने फ़ोन पर ही वो ओपन कर सकते हैं। और हाँ, इससे पहले आपको थोड़ा और आगे बताता हूँ। जैसे आप लोग इसमें अप्लाई करने आओगे तो ये तो हो सकता है कि फाइनल ईयर वालों के लिए पोर्टल बना हो, लेकिन आप लोगों के लिए न्यू पोर्टल बनेगा जिसमें आप लोगों का जो बीएससी फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर वाले जो बच्चे होंगे वो अपना सिस्टम, अपना यूजर आईडी पूरा बना सकते हैं। और ये पूरा काम कौन करेगा, एमपी ऑनलाइन वाला। पास वाले एमपी ऑनलाइन में जाना तो वो आप लोगों को पूरा एसआईएस सिस्टम बना देगा। तो आपको इसमें करना क्या पड़ेगा, या फिर आप लोग के पास एमपी ऑनलाइन होगा या फिर खुद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जो विक्रम यूनिवर्सिटी वाले होंगे। यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन में आप आएंगे तो यहाँ पर आपको इनरोलमेंट नंबर डालना पड़ेगा, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर क्रिएट लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर आप लोग को पचास रुपये फाइन लग सकता है। हो सकता है कि इस बार आप लोग को ज़्यादा भी लग सकता है, ये आपके यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद जैसा मैं यहाँ पर बैक कर लिया हूँ, बैक होने के बाद आप लोगों को अब क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप लोग लॉगिन आईडी से जैसे यूजर नेम और पासवर्ड डालकर कैप्चर डालकर यहाँ पर लॉगिन हो जाओगे। जैसा आप लोग लॉगिन हो जाओगे तो यहाँ पास आप लोगों को पेपर देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग यहाँ से क्या करेंगे, ओपन होने के बाद आप लोग यहाँ से पेपर डाउनलोड कर लोगे। पेपर डाउनलोड करने के बाद आप लोगों को अपने पेन और कॉपी में अच्छे तरीके से लिखना पड़ेगा, मिल जाएगा। तो चलिए थोड़ा और बातें आप लोग को आगे समझाता हूँ। इसमें तो देख ही लिए होंगे कि आप लोगों का किस तरह होगा। तो हाँ, आप लोग इसमें थोड़ा इस बात को ध्यान में ध्यान में रखिए रहना कि आप लोग का जो बीएससी फाइनल ईयर वालों के लिए शायद वो पोर्टल बना हो, इस बार आपको सेकेंड ईयर वाले के लिए अपडेट कर दिया जाएगा। तो आप लोग को काफ़ी ज़्यादा उसमें न्यू न्यू फ्यूचर भी देखने को मिल सकते हैं। और साथ में आप सेकेंड टॉपिक हमारा स्टार्ट होता है यूनिवर्सिटी गाइडलाइन। जी हाँ, आप लोगों का यूनिवर्सिटी आधा से ज़्यादा डिसाइड करेगा कि आप लोग को पेपर वेट हो रुक जाइए, थोड़ा इसको कलर चेंज कर लेता हूँ, समझ में नहीं आ रहा होगा। तो देखिए इनमें से हम क्या यूनिवर्सिटी गाइडलाइन, यूनिवर्सिटी में आप लोग का जितने भी यूनिवर्सिटी वाले होंगे उनमें से बहुत से यूनिवर्सिटी वाले ये भी बोले होंगे कि आप लोगों को पेपर किसमें ए फोर ए फोर साइज़ पेपर में दे दे सकते हैं। वो आपके यूनिवर्सिटी के ऊपर डिसाइड करता है कि किस तरह एग्ज़ाम ले सकते हैं। और इसमें आप लोग ओपन बुक में क्या कर सकते हैं कि आप लोग इसमें से नोट या अपने बुक से देख देख कर तो लिख ही सकते हैं। और आपको जो यूनिवर्सिटी गाइडलाइन जारी कर सकता है कि आप लोग को कितने बजे से आपको पेपर दिया जाएगा, आपको कितने घंटे में आपको जो संचालित केंद्र बनाया जाएगा उसमें आपको जमा करना है। हो सकता है कि आप लोग आज आज आप लोग को पेपर मिलेगा तो आ, आपको एक उसी दिन आपको पेपर जमा करना पड़ जाएगा या फिर आपको चौबीस घंटा दिया जाएगा जिससे आप के अंदर पेपर जमा कर देंगे। तो ये बातें आप लोग को समझ में आ गई होगी। और इसमें थोड़ा और बातें आपको ध्यान में देना होगा कि देखिए इसमें ये हो सकता है कि यूनिवर्सिटी आप लोगों के लिए पेपर जो बनाएगा वो काफ़ी ज़्यादा घुमा फिरा कर बनाने वाला है, क्योंकि इस तरह जो बच्चे पढ़े होंगे वही समझ पाएँगे। क्योंकि देखिए ये हो सकता है आप लोग का जो यूनिवर्सिटी वाला होंगे, जो भी प्रोफेसर होंगे, तो आपका जो आंसर होते हैं ना प्रश्न का, वो आंसर के बीच से कहीं भी टॉपिक उठा के उसको प्रश्न बना देगा। बहुत ज़्यादा घुमा फिरा कर यहाँ पर बनाने वाला है। तो आप लोग इसमें थोड़ा ध्यान देना, कुछ पढ़ लेना ताकि आप लोग को जल्दी से जल्दी आप लोग एग्ज़ाम को कर पाएँ। बच्चों के नज़दीक में यूनिवर्सिटी नहीं होगा तो वो क्या कर सकते हैं, तो वो हो सकता है कि यूनिवर्सिटी अपने पोर्टल में एक और सिस्टम दिया होगा या फिर दे सकता है, वो यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है जिस ऐसा सिस्टम में जिससे आप लोग ऑनलाइन भी अपना जो पुस्तक होगा यानी उसको आप जमा कर सकते हैं। ओके, तो I know कि आपको इतनी बातें समझ में आ गया होगा। और जब बच्चे नहीं होंगे यार तो प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर ही लेना, क्योंकि आप लोगों के लिए कॉलेज से जुड़ी जानकारी और गवर्नमेंट से जुड़ी जानकारी अपने चैनल में लाता ही रहता हूँ। ओके ना, तो चैनल को पहले लाइक और सब्सक्राइब और सपोर्ट ज़रूर करिए। और आप लोगों के लिए तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।